व्हाट्सएप ने 71 लाख खातों को बंद कर दिया है। आपको ये खबर सुननी चाहिए क्योंकि आप लोग भी सोते, उठते, बैठते, जागते जो है वो व्हाट्सएप का इस्तेमाल करते हैं। अगर व्हाट्सएप आपकी ज़िंदगी से चला जाए तो आपकी ज़िंदगी अधूरी हो जाएगी। इसीलिए मैं आपको बता दूं कि जितने भी भारतीय लोग सिर्फ और सिर्फ भारत के 71 लाख यूजर्स का व्हाट्सएप अकाउंट बंद कर दिया है और अप्रैल 1 से लेकर अप्रैल 30 के बीच बीच में ये बड़ी कार्रवाई की गई है। और आपको बता दें कि इन 71 लाख accounts ने जो है आपको बता दें कि वॉयलेट की है सोशल मीडिया की पॉलिसीज और सीधा जो है आपको बता दें कि मेटा की जो पॉलिसीज हैं उन्हें भी वॉयलेट किया है। आप जानते हैं कि बहुत से लोगों का व्हाट्सएप पहले एक नंबर पर चलता था, वो कहते हैं कि हमारा व्हाट्सएप नहीं चलता, हमें दूसरे नंबर पर व्हाट्सएप इंस्टॉल करना पड़ेगा। आपको बता दें कि लगातार व्हाट्सएप जो है वो भारत में यानी इंडियन लोगों का खाता व्हाट्सएप चेक कर रहा है और उसमें किसी भी तरह का न्यूड कंटेंट, किसी भी तरह का कोई ऐसा आपको बता दें कि स्पैम कॉल्स, किसी भी तरह का कोई आपका ऐसा कंटेंट जिसमें न्यूडिटी ज़्यादा हो, जिसमें आपको बता दें कम्युनिटी को लेकर ज़्यादा यहाँ पर जो है वो पंगा हो, उसे लेकर जो है आपके खातों को बंद किया जा रहा है। फिलहाल पूरी खबर की ओर आपको ले चलते हैं और पूरी खबर बताते हैं कि यहाँ पर व्हाट्सएप ने 71 lakh Indian users का जो है अप्रैल 2024 में खाता बंद कर दिया है, क्योंकि वो जो है पॉलिसीज को वॉयलेट कर रहे थे और कुछ accounts जो हैं वो ब्रीच कर रहे थे मेंटेन सेफ्टी, जिस तरह से आपको बता दें एनवायरनमेंट को सेफ रखने में परेशानी पैदा कर रहे थे। सबसे पहले आप लोगों को ये समझना होगा कि व्हाट्सएप कहना क्या चाहता है। व्हाट्सएप कहता है कि मैं एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हूँ जो मेटा से कनेक्टेड है, आप लोग इस पर जो है इस तरह की हरकतें ना करें, यानी साफ सुथरी तरह आप सेफ इन्वायरमेंट में चलाएं। आप इस पर जिस तरह की न्यूडिटी की मैं बात कर रही हूँ, जिस तरह से मैं आप समझ रहे होंगे कि क्या सब चीज़ें कहने की कोशिश कर रही हूँ, वो सब चीज़ें यहाँ पर नहीं होनी चाहिए और व्हाट्सएप का मिसयूज़ भी नहीं होना चाहिए लोगों को बेवकूफ़ बनाने के लिए। हर महीने की अगर मैं बात करूँ तो इंडियन यूजर्स जो हैं वो व्हाट्सएप को रिपोर्ट करते हैं और रिपोर्ट करने के साथ साथ ये कहते हैं कि इस फलाने अकाउंट से मुझे इस तरह के मैसेज आ रहे हैं, आप उस रिपोर्ट करते हैं, आप इसे बंद कर दीजिए। मैं आपको बता दूं कि व्हाट्सएप ने पहले ही कह दिया है कि 71 लाख जो खाते यहाँ पर बंद किए गए हैं उनके लिए मुझे रिपोर्ट नहीं किया गया था, लेकिन अप्रैल 21 से लेकर अप्रैल 30 2024 में मैंने ये बड़ी कार्रवाई जो है की है। अब आपको ये जानना होगा कि 13 लाख टू जहां पर बात करते हैं 2000 अकाउंट ऐसे हैं जिन्हें प्रो एक्टिवली पार्टिसिपेट करने के लिए यहाँ पर जो है वो बैन किया गया है। और यहाँ पर यह भी बताया जा रहा है कि उनमें क्या क्या चीजें थी। यहाँ पर सुनिए, व्हाट्सएप ने रिसीव किया है यहाँ पर रिपोर्ट्स कितने खातों पर 10,554 पर अप्रैल 2024 में, जिनमें आपको बता दें कि सपोर्ट का ऑप्शन आता था कि हमारे अकाउंट को सपोर्ट करे, फाइनेंशियल हेल्प करके, जिसमें बैन अपील्स आती थी, प्रोडक्ट के सपोर्ट की बात आती थी, सेफ्टी कंसर्न की बात आती थी। और इसमें बताया गया कि छह accounts हमें ऐसे मिले हैं जो लोग, लोगों के साथ धोखाधड़ी कर रहे थे, उनके ऊपर भी स्ट्रिक्ट एक्शन जो है वो लिया गया है। और आपको यहाँ पर ये समझना होगा कि व्हाट्सएप ना सिर्फ आप लोगों को ये कह रहा है, अब आप ये समझिए कि व्हाट्सएप पर लोगों को जो है कुछ अश्लील यानी कुछ ऐसी तस्वीरें भेजी जाती हैं जिनके बारे में लोग हैरान और परेशान हो जाते हैं। ये लोगों को फंसाने का एक नेक्सस है और लोगों को फंसाने के साथ साथ की अगर मैं बात करूं तो लोगों का साफ तौर पर ये कहना है कि आप लोगों को ऐसे accounts को जो है वो देखना होगा और देखने के साथ साथ व्हाट्सएप जो है और भी खातों को बंद करने वाला है। और खातों को बंद करने के साथ साथ में व्हाट्सएप ये भी कह रहा है कि जब आप लोगों को ऐसा लगे कि आपके खाते पर कुछ फेक मैसेजेस आ रहे हैं, लोग आपके खाते पर नज़र रख रहे हैं, तो आप लोगों को इससे ये समझ जाना चाहिए कि आपको आपके खाते पर जो है वो किसी भी तरह का कोई भी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। आजकल आपने देखा कि व्हाट्सएप कॉल्स आ रही हैं, आप लोग व्हाट्सएप कॉल्स को रिसीव कर रहे हैं, वो आपसे पैसे मांग रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो है वो उन्हीं accounts की है। जहाँ पर आपने, आपको कल हमने अपने चैनल पर खबर दिखाई थी कि यहाँ पर पाकिस्तान के नंबर से व्हाट्सएप पर कॉल आती है और पुलिस की यूनिफॉर्म जो है वो यूपी पुलिस की है, जो पैसे मांगती है। तो आपको ऐसे ठग और ऐसे जालसाजों से जो है वो बाज आना होगा, क्योंकि व्हाट्सएप आपको खुद ये कह रहा है कि मेरी तरफ से आपको ऐसी कोई कॉल नहीं आती है, मैं आपको कोई कॉल नहीं भेजता, किसी पर आपको पैसे डालने हैं, किसी पर आपको कुछ करना है। इन सब खातों से जब व्हाट्सएप को इन्फॉर्मेशन मिलती है कि किससे पैसे मांग जा रहे हैं, किसी के व्हाट्सएप को गलत तरीके से इस्तेमाल किया जा रहा है, किसी के व्हाट्सएप पर जो है वो उनकी प्राइवेट पिक्चर जो है वो शेयर की जा रही है, तो ऐसे में व्हाट्सएप जो है वो आप लोगों को कहता है कि इन सब चीज़ों के लिए मेरे पास कोई जगह नहीं है और इन सब चीज़ों को जो है वो कहीं ना कहीं ख़त्म करते हैं। तो फिलहाल मैं आपको बता दूं कि व्हाट्सएप ने जिस तरह से 71 lakh Indian users के व्हाट्सएप को बंद किया है, कहीं आपका व्हाट्सएप बंद ना हो जाए। अगर कोई आपको न्यूड कंटेंट पास करता है, कोई आपको सपोर्ट कहता है मेरे पेज को करिए, कोई आपको कहता है मुझे सपोर्ट करिए, कोई आपको किसी भी तरह की कोई गलत चीज़ भेजता है, आप उसे रिपोर्ट कर दें और आप उसके साथ बिल्कुल भी कांटेक्ट में ना आए। ऐसा ना हो कि कल को उसके व्हाट्सएप के साथ साथ आपका व्हाट्सएप भी बंद हो जाए। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर मैं एक चीज़ मेंशन कर दूं कि आप लोगों के व्हाट्सएप अकाउंट तो बंद हो रहे हैं, लेकिन इंडियन गवर्नमेंट इसका एक डाटा कलेक्ट कर रहा है और इस डाटा कलेक्ट करने के बाद लाखों करोड़ों लोगों पर यह कार्रवाई होगी। हो सकता है उनके नाम से चल रहा व्हाट्सएप कभी भी ना चल पाए। जब आप व्हाट्सएप इंस्टॉल करते हैं, वहां पर आपका नाम आता है, आपका नंबर आता है और आपके लिए एक ओटीपी आता है। आपके नंबर से व्हाट्सएप बंद हो जाएगा, लेकिन आपकी डिटेल्स उस सेटिंग में वही बनी रहती हैं। इसीलिए आप लोगों को इन सब चीज़ों को समझना होगा और समझकर होशियार बनना होगा। अगर आपको कोई स्पैम कॉल आता है तो आपको स्पैम कॉल को नहीं उठाना, उस नंबर को तुरंत ब्लॉक करना है। और अगर आपकी कोई चीज़ लीक हो रही है तो आपको उसके बारे में जाकर साइबर पुलिस को बताना है, उससे पहले कि इंडियन गवर्नमेंट आपका व्हाट्सएप बंद करे और आप किसी नई मुसीबत में पड़ जाएं। इसलिए आपको ये एक्सरसाइज कर लेनी चाहिए। और इस एक्सरसाइज के साथ साथ मुझे आप लोगों को ये भी बताना है कि सबसे बड़ी बात यह है कि व्हाट्सएप मेटा के साथ कनेक्टेड है, अब किसी भी तरह का कोई यहाँ पर हेरा फेरी जो है वो नहीं हो सकती है। तो इन सब हेरा फेरियों को रोकने के लिए 71 lakh Indian user का व्हाट्सएप खाता बंद कर दिया सरकार ने। और सरकार ये कहती है कि आने वाले समय में बिना रिपोर्ट के भी हम बहुत से खाते बंद करेंगे, ताकि आप लोगों की सेफ्टी जो है वो हमारी प्रायोरिटी और आप लोगों की सेफ्टी जो है बनी रहे।
फिलहाल इस खबर को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका व्हाट्सएप भी बंद ना हो जाए तो इस खबर को पूरा ध्यान सुनिएगा और अगर कोई स्पैम कॉल आती है, कुछ भी आता है, आप उसे ब्लॉक कर दीजिए। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Jammu Bulletin न्यूज़। साथ में जाने से पहले Jammu Bulletin न्यूज़ को लाइक और फॉलो करना ना भूलें।